दोस्तों, आज की वीडियो में बात करूंगा मैं फेज प्रिवेंटर के कनेक्शन कैसे किए जाते हैं हमारे स्टार्टर में, इसको लगाने के बेनिफिट क्या-क्या हैं वो भी हम प्रॉपर तरीके से समझ लेंगे। सारे फेज प्रिवेंटर हमको फेज अनबैलेंस की सेफ्टी देते हैं, फेज सीक्वेंस की सेफ्टी देते हैं और अंडर वोल्टेज ओवर वोल्टेज की सेफ्टी देते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको एक फेज प्रिवेंटर सर्किट में लगा के दिखा देता हूं कि ये कैसे काम करता है प्रैक्टिकली। उसके बाद हम ड्राइंग के जरिए प्रॉपर तरीके से इसके कनेक्शन समझेंगे। दोस्तों, सिंगल फेज प्रिवेंटर का मैं आपको लाइव प्रैक्टिकल दिखाता हूँ। ग्रीन बटन को जैसे ही प्रेस किया कॉन्टैक्टर होल्ड हो गया और मोटर मेरा चलने लगी है। यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों, मिनी लेग का B S P two single phase preventer लगा है जिसमें रेड इंडिकेटर जल रहा है अभी। इसका मतलब सर्किट हमारा अभी हेल्थी है। अभी मैं क्या करूँगा, जो मेरा थ्री पोल एमसीबी लगा हुआ है इसके एक फेज़ को ट्रिप कर दूंगा। ऊपर से जो स्ट्रिप लगी रहती है तीनों एमसीबी को जोड़ने के लिए, उसको मैंने हटा दिया है। अब एक एमसीबी को मैं डाउन करूँगा तो मेरा आप देखेंगे कि सिंगल फेज प्रिवेंटर ट्रिप कर देगा मेरे सर्किट को, कॉन्टैक्टर मेरा अनहोल्ड हो गया है और मोटर भी मेरा बंद हो गया है। अब इसको हम समझ लेते हैं सर्किट डायग्राम से कि ये कैसे काम करता है। दोस्तों, अभी आपने देखा कि जैसे ही हमारा एक फेज फेल हुआ, जो हमारा प्रिवेंटर सेफ्टी लगी है इसकी वजह से हमारा सिस्टम बंद हो गया, हमारा मोटर चलना बंद हो गया। अगर यहाँ हम प्रिवेंटर नहीं लगाते तो दो फेज पे भी हमारा मोटर चलता रहता, लेकिन एक टाइम के बाद मोटर हीट होके जल जाता, इसीलिए हम प्रिवेंटर लगाते हैं। दोस्तों, अब हम समझेंगे इसका पावर सर्किट डायग्राम। जो हमारा थ्री पोल का एमसीबी लगा हुआ है, इसके ऊपर वाले पॉइंट से सप्लाई को आउट करेंगे और जो कॉन्टैक्टर का इनपुट पॉइंट है यहाँ पर हम आर बाई बी तीनों सीक्वेंस में दे देंगे। और जो हमारा कॉन्टैक्टर लगा है इसके नीचे हमारा ओवरलोड रिले लगी हुई है। जो हमारा ओवरलोड रिले है यहाँ से सप्लाई आउट होके हमारा मोटर के टर्मिनल बॉक्स में चली जाती है। और जो हमारा सिंगल फेज प्रिवेंटर लगा हुआ है इसमें जो कॉन्टैक्टर का इनपुट पॉइंट है यहीं से सप्लाई उठा करके जो हमारा प्रिवेंटर लगा है इसमें एक, दो और तीन नंबर तीन पॉइंट होते हैं हमारे आर बाई बी फेस के लिए, वहाँ पर हम कनेक्ट कर देते हैं। दोस्तों, एक किसी भाई का कमेंट आया था, उन्होंने बोला था कि हम कॉन्टैक्टर के आउटपुट में ओवरलोड रिले को नहीं लगा सकते हैं। तो लगाने के लिए तो आप बिल्कुल लगा सकते हो, लेकिन जो आपको फेज प्रिवेंटर से सेफ्टी मिलती है हमें फेज सीक्वेंस की, वो सेफ्टी नहीं मिल पाएगी, क्योंकि अगर हमारा कोई सीक्वेंस चेंज हो जाता है, जैसे आर की जगह बी हो जाता है, बी की जगह आर हो जाता है, तो हमारा मोटर उल्टा घूमने लगती है। उस उल्टा घूमने से बचाने के लिए हम अपना प्रिवेंटर को इनपुट में लगाते हैं, जहां कॉन्टैक्टर के इनपुट पे सप्लाई दी गई है वहीं से लूप लेके अपना प्रिवेंटर में लगा देते हैं। जो हमारा होल्डिंग का सप्लाई होता है उस होल्डिंग के सप्लाई को हम अपने सिंगल फेज प्रिवेंटर से देते हैं। आगे हम कनेक्शन समझ लेते हैं इसका कंट्रोलिंग कैसे की जाती है।
सबसे पहले तो हम न्यूट्रल का वायरिंग कर लेते हैं। जो हमारा न्यूट्रल स्ट्रिप लगा है, इसके ऊपर वाले पॉइंट से हम न्यूट्रल उठाएंगे और अपना कॉन्टैक्टर के ए टू पॉइंट में न्यूट्रल कनेक्ट कर देंगे और यहीं से लूप ले जा करके जो हमारा सिंगल फेज प्रिवेंटर लगा हुआ है, इसके आठ नंबर पॉइंट में हम न्यूट्रल कनेक्ट कर देंगे, क्योंकि यहाँ सात नंबर और आठ नंबर इसका कॉइल का पॉइंट होता है इसको ऑपरेट करने के लिए। जो हमारा थ्री पोल का एमसीबी लगा हुआ है, इसके ऊपर वाले एक पॉइंट से सप्लाई को आउट करेंगे और सिंगल फेज का जो एमसीबी लगा हुआ है, इसके नीचे वाले पॉइंट में हम कनेक्ट कर देंगे। अब एमसीबी के ऊपर वाले पॉइंट से सप्लाई को आउट करेंगे और जो हमारा ओवरलोड रिले लगा हुआ है, इसके 95 नंबर पॉइंट में लेकर के जाएंगे और ओवरलोड रिले के 96 नंबर जो हमारा एनसी पॉइंट होता है, यहाँ से सप्लाई को आउट करके पहले अपना जो प्रिवेंटर लगा हुआ है हमारा सिंगल फेज प्रिवेंटर, इसके सात नंबर पॉइंट में हम फेज दे देंगे। आठ नंबर में ऑलरेडी न्यूट्रल लगा हुआ है, सात नंबर में हमने फेज दे दिया इसकी कॉइल को ऑपरेट करवाने के लिए। अब सात नंबर से ही हम एक लूप उठाएंगे और तेरह नंबर कॉमन पॉइंट में हम एक लूप दे देंगे। ये हमारा B S P D two relay है, तो यहाँ हमें दो एन ओ एन सी के कॉन्टैक्ट मिल जाते हैं। अगर हमारा B S P D one relay होती तो हमें एक कॉन्टैक्ट मिल पाता। जैसा कि दोस्तों मैं आपको साइड व्यू दिखा रहा हूँ, इस पर सारा कॉन्टैक्ट लिखे हुए होते हैं, जहाँ आप देख सकते हैं कि आपका सात और आठ नंबर कॉयल का पॉइंट है, आपका तेरह नंबर में हमें कॉमन देना है और जो चौदह नंबर है वो हमारा एन सी पॉइंट है। इसके बाद हमारा पंद्रह नंबर हमारा एन ओ पॉइंट है। तो हमें क्या करना है, चौदह नंबर से सप्लाई को आउट करके जो हमारा रेड पुश बटन लगा है वहाँ पर लेके जाना है और एनसी से सप्लाई को आउट करने के बाद अपना ग्रीन पुश बटन एनओ में लेकर के जाते हैं और एनओ से सप्लाई आउट करने के बाद जो हमारा कॉन्टैक्टर का ए वन पॉइंट है हम यहाँ कनेक्ट कर देंगे। अब जो हमारा कॉन्टैक्टर है इसको हमने ऑन तो कर दिया, लेकिन इसको होल्ड भी करना है अभी। तो होल्डिंग के लिए जो हमारा ए वन पॉइंट है यहीं से एक लूप दे देते हैं तेरह नंबर एनओ पॉइंट में। यहाँ पहले से जो हमारी सप्लाई जा रही है ए वन में, इसी के साथ हमने जॉइंट कर दिया अपना तेरह नंबर और कॉन्टैक्टर के चौदह नंबर एनओ पॉइंट से सप्लाई को आउट करके जो हमारा रेड पुश बटन का आउटपुट है यहाँ कनेक्ट कर देंगे, क्योंकि जब भी हम रेड पुश बटन दबाएंगे तो सप्लाई हमारी कट जाएगी और हमारा कॉन्टैक्टर बंद हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको बहुत अच्छे से मैं समझा पाया हूँ। अगर कोई भी डाउट रह गया है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ऐसे यूजफुल वीडियो देखने के लिए। जल्दी ही मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।